मैं आपका भाई, आपका दोस्त अपने YouTube channel employment acquaintance पे हार्दिक स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ कि आपकी यह वीडियो पसंद आए। आज के वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि आर्मी वेलफेयर एजुकेशन सोसाइटी के अंदर जो नई वैकेंसी आई है उसके बारे में। वो है टीचर की वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पे वेरियस पोस्ट पे, जैसे पीजीटी, टीजीटी और पीआरटी के लिए। चलिए हम आपको बताएंगे कि कैसे आप यहाँ पे क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, वो सारी जानकारी हम आपको बताने जा रहे हैं। चलिए चलते हैं Official Notification की तरफ। मैं उसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहाँ जाके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए, जैसा कि आप सभी को नजर आ रहा है कि डिस्क्रिप मैं आ गया यहाँ पे Official Notification के ऊपर आ गया हूँ। मैं इसका पीडीएफ अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहाँ से जाके इसको डाउनलोड कर लें। देखिए, सबसे पहला बात करते हैं यहाँ पे हम लोग एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पे हम पीजीटी पोस्ट के लिए बात कर रहे हैं, PGT eligible for teaching post class ninth to twelfth. देखिए, पीजीटी के लिए आपको क्या है, दो साल का इंटीग्रेटेड पोस्ट ग्रेजुएट आपने किया है, एमए एमएससी कोर्स किया है रीजनल कॉलेज से, तो आप यहाँ पे फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आपने पोस्ट ग्रेजुएट किया है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ और तीन साल का इंटीग्रेटेड किया है बीएड या फिर एमएड, तो भी आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपने मास्टर डिग्री किया हुआ है फिफ्टी परसेंट के साथ के फिफ्टी परसेंट के साथ, ये नीचे जो फॉलोइंग सब्जेक्ट्स हैं यहाँ पे, जैसे कि आपने इन सभी सब्जेक्ट के अंदर कोई भी एक सब्जेक्ट अगर आपने पीजीटी किया हुआ है आप फिफ्टी परसेंट मार्क्स एग्रीगेट के साथ, तो अपने फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं सबसे पहला पीजीटी इंग्लिश के बारे में बात करें तो आपको मास्टर डिग्री किसके अंदर चाहिए, इंग्लिश के अंदर। पीजीटी हिंदी के लिए तो आपको हिंदी और संस्कृत आपको as a Hindi as a subject चाहिए आपको ग्रेजुएशन लेवल पे, तो आप मास्टर डिग्री। अगर आप बात करते हैं पीजीटी मैथ के लिए तो आपको मास्टर डिग्री चाहिए मैथमेटिक्स के अंदर या फिर अप्लाइड मैथमेटिक्स के अंदर। तो इस, इसी प्रकार से आपको देखना है पीजीटी फिजिक्स के लिए या फिर पीजीटी फाइन आर्ट्स के लिए, तो फाइन आर्ट्स के अंदर आपको मास्टर डिग्री चाहिए। आप जिस भी सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो उसका मास्टर डिग्री आपको चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ। तो पीजी, आप अगर आप पीजीटी केमिस्ट्री के साथ अप्लाई कर रहे हो तो आपको पीजीटी केमिस्ट्री मतलब कि आपको एमएससी केमिस्ट्री किया होना चाहिए या फिर बायो केमिस्ट्री। पीजीटी बायो, बायोलॉजी के अंदर बात करें तो बॉटनी, जूलॉजी या फिर लाइफ साइंस या फिर बायो साइंस, जेनेटिक्स, माइक्रोबायोलॉजी, इन सभी में आपको ग्रेजुएशन लेवल में आपको पढ़ाई किया, किया होना चाहिए। चलिए यहाँ पे देखिए बहुत तरह से है, पीजीटी बायोटेक्नोलॉजी है, पीजीटी अकाउंटी अकाउंटेंसी है, पीजीटी बिजनेस स्टडीज़ है। देखिए अब बात करते हैं पीजीटी कंप्यूटर साइंस के बारे में बात करते हैं हम लोग। पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स कंपलसरी है एग्रीगेट में, टोटल में आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए। आप अगर आपने बीई बीटेक किया है कंप्यूटर साइंस में तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने बीई बीटेक के साथ पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा किया हुआ है पीजीडीसीए तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने एमएससी किया हुआ है कंप्यूटर साइंस से या फिर एमसीए किया हुआ है तो भी आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगर आपने बीएससी किया हुआ है कंप्यूटर साइंस से या फिर बी बीसीए किया हुआ है उसी के साथ अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री किया हुआ है किसी भी सब्जेक्ट से तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एक और चीज़ है, अगला है पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा अगर आपने किया हुआ है उसके साथ अगर आपने किसी भी सब्जेक्ट में, अगर आपने चाहे वो आर्ट्स हो, चाहे कॉमर्स हो, चाहे साइंस हो, आपने किसी भी सब्जेक्ट में अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएट मतलब कि एमएससी किया हुआ है तो आप यहाँ फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगला है बी लेवल का आपको सर्टिफिकेट चाहिए D O E A C C C ministry of information and communication technology के अंदर से आपको उसी के साथ आपको ग्रेजुएशन चाहिए।
अगला है प्रोफिशिएंसी इन टीचिंग, आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको यहाँ पे पढ़ाने का आना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं, यहाँ पे बात करते हैं हम लोग for subsequent promotion income will have acquired B Ed और इक्विवेलेंट डिग्री। देखिए पीजीटी के लिए हम बात करते हैं तो पीजीटी के लिए आपको बीएड की डिग्री नहीं चाहिए, बाकी और सभी पोस्ट के लिए जो टीचिंग पोस्ट है उसके अंदर आपको यहाँ पे चाहिए। अब बात करते हैं पीजीटी इन्फॉर्मेटिव प्रैक्टिसेस के लिए वाली, तो 50% मार्क्स आपको एग्रीगेट सभी में चाहिए। अगर आपने बीई बीटेक किया हुआ है कंप्यूटर साइंस या फिर आईटी या फिर कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने एमसीए या एमएससी किया हुआ है कंप्यूटर साइंस से या फिर आईटी से, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने एमएससी किया हुआ है मैथ, फिजिक्स या फिर स्टैटिस्टिक्स, और उसी के साथ आपने बीएससी किया हुआ है कंप्यूटर साइंस से, बीसीए या फिर तीन साल का डिप्लोमा किया हुआ है कोर्स का कंप्यूटर इंजीनियरिंग में या फिर आईटी में या फिर पीजीडीसीए किया हुआ है आपने, तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आपको बी लेवल सर्टिफिकेट आपको चाहिए D O E A C C से। देखिए नीचे क्या लिखा हुआ है, बी एड और इक्विवेलेंट डिग्री मतलब आपको चाहिए, बाकी सभी पोस्ट के लिए चाहिए। B Ed is not mandatory for PGT computer science. आपको पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए या फिर टीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए तो आपको कोई भी बीएड की डिग्री नहीं चाहिए, बीएड डीएलएड की। चलिए आगे चलते हैं, यहाँ पे हम बात करते हैं तो पीजीटी फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए, मतलब कि स्पोर्ट्स टीचर की बात करें यहाँ पे तो हम लोग, तो आपको क्या चाहिए, बीपेड कर, बीपेड किया हुआ होना चाहिए या फिर बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन या फिर bachelor of science BSc in health and physical education या फिर डिग्री इन, उसी के साथ इन सभी के साथ ही आपने degree in sports with at least 55% marks आपको चाहिए N C N C T E से मान्यता प्राप्त किया संस्थान से। उसके बाद हम बात करते हैं कम से कम 50% मार्क्स चाहिए आपको बी पी ई डी डिग्री या फिर B P E D integrated चार साल का जो कोर्स होता है प्रोफेशनल उसके अंदर से। अगला है यहाँ पे, अगला है बी पी ई डी का आपको कम से कम fifty, fifty five percent marks के साथ करना चाहिए या फिर बी पी ई कोर्स जो इक्विवेलेंट तीन साल का ड्यूरेशन जो होता है उसके साथ कम से कम फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपको चाहिए। चलिए अगला है एम पी ई डी आपने किया हुआ है दो साल का ड्यूरेशन का किसी भी एन सी टी ई मान्यता प्राप्त रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूशन से, तो आप यहाँ फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगला हम बात करते हैं यहाँ पे टीजीटी पोस्ट के लिए। टीजीटी पोस्ट के लिए यहाँ पे बात करते हैं हम लोग, तो आपको देखिए चार साल का इंटीग्रेटेड कोर्स, कोर्स आपने किया है रीजनल कॉलेज से फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट किए हुए हैं फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ, उसके साथ आपने बीएड या फिर एमएड किया हुआ है इंटीग्रेटेड तीन साल के कोर्स के साथ, तो आप अप्लाई कर सकते हैं आप। अगर आपने बैचलर डिग्री किया हुआ है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, नीचे जो सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के साथ कॉम्बिनेशन है उसके साथ, तो किसी भी एक सब्जेक्ट के अंदर आपने तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पे कौन कौन से सब्जेक्ट यहाँ पे है और क्या क्या उसके एजुकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। टीजीटी संस्कृत, हिंदी और इंग्लिश के लिए आपको तीनों साल, मतलब कि आपको ग्रेजुएशन में आपको तीनों साल एज ए सब्जेक्ट आपको पढ़ाना चाहिए। और एसएसटी के लिए बात करें तो आपको history, geography, economics and political science में से किसी एक सब्जेक्ट में आपको हिस्ट्री और ज्योग्राफी आपको चाहिए। हिस्ट्री या फिर ज्योग्राफी के अंदर आपको एक एडिशनल सब्जेक्ट आपको चाहिए। और टीजीटी मैथमेटिक्स के अंदर बात करें तो आपको मैथमेटिक्स आपको कम से कम मतलब दो सब्जेक्ट के कॉम्बिनेशन के साथ पढ़ना पढ़ाना चाहिए, जैसे मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री या फिर इकोनॉमिक्स, कंप्यूटर साइंस, स्टैटिस्टिक्स। जैसे कि अगर आपने पी सी एम किया हुआ है फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हैं। आप यहाँ कॉम्बिनेशन है, आपका को, कोई भी दो कॉम्बिनेशन के साथ आपको पढ़ाना चाहिए। टीजीटी साइंस के बारे में बात करें तो bachelor degree in science within two of the following subject, किसी भी दो सब्जेक्ट के अंदर।
चलिए अगला हम बात करते हैं यहाँ पे, अगला टीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए बात करते हैं। अगर आपने बीसीए या फिर ग्रेजुएशन किया हुआ है कंप्यूटर साइंस से, या फिर बीई बीटेक किया हुआ है कंप्यूटर साइंस आईटी से, या फिर ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट के साथ किया हुआ है, उसके साथ उसके साथ अगर आपको ए लेवल का कोर्स है D O E A C C से मान्यता प्राप्त, तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बी एड डिग्री कंपलसरी है आपको आपको सी टेट पास होना चाहिए पेपर टू, उसके बाद फिर आपको प्रोफिशिएंसी आपको हिंदी और इंग्लिश में चाहिए। बी एड डिग्री आपको अवेलेबल नहीं है टीजीटी साइंस के लिए। और टीजीटी फिजिकल साइंस के लिए यहाँ पे जो आपको मैंने पीजीटी को बताया था वही सेम सेम टू सेम आपका यहाँ पे है। आपको खाली यहाँ पे वहाँ पे मास्टर डिग्री के था, यहाँ पे आपको बैचलर डिग्री चाहिए। बैचलर डिग्री देखिए आपको फिजिकल एजुकेशन के अंदर चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, bachelor degree forty five percent marks के चाहिए आपको किसी भी पार्टिसिपेट किया हुआ है नेशनल या फिर स्टेट या फिर इंटर यूनिवर्सिटी स्पोर्ट्स के अंदर। चलिए आगे चलते हैं हम यहाँ पे। देखिए अगला है यहाँ पे उसी के बारे में बात कर रहा है फिजिकल एजुकेशन के लिए। अब बात करते हैं हम लोग पीआरटी के लिए। पीआरटी के लिए क्या आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए? पीआरटी के लिए अगर आपने ग्रेजुएट होल्डर हैं, आप आपने बैचलर डिग्री किया हुआ है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ कंसर्न सब्जेक्ट के अंदर या फिर कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आपको बीएड या फिर डीएलएड आपने किया हुआ है ग्रेजुएशन के साथ, अगर आपने बीएड या फिर डीएलएड किया हुआ है फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आपको सीटेट पेपर वन पास होना चाहिए यहाँ पे। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे बैचलर डिग्री आपको फिजिकल एजुकेशन की हम बात करें तो बैचलर डिग्री आपको चाहिए physical education fifty percent marks के साथ, या फिर चार आपको यहाँ graduation in physical education forty percent marks के साथ आपको चाहिए। देखिए बाकी सब सेम है टीजीटी के लिए यहाँ पे और पीजीटी के लिए यहाँ पे सेम है। चलिए अब हम बताते हैं कि आपको सिलेक्शन कैसे, आपका इसके अंदर आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, वो सारी जानकारी हम आपको देते हैं। देखिए जैसा कि आप सभी को नजर आ रहा है कि यहाँ पे ऊपर में लिखा हुआ है army public school APS cantonment military station across India. देखिए आपका क्या है, सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें, सबसे पहले आपको ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट लिया जाएगा जो कि आपका तीस सितंबर और एक अक्टूबर का आपका यहाँ पे एग्जाम लिया जाएगा। उसके उसके बाद आपका है इंटरव्यू आपका लिया जाएगा। तो जो भी जो भी बच्चे आपको इंटरव्यू में, इंटरव्यू आपका दो प्रकार का हो जाएगा, एक तो रेगुलर बच्चों के लिए जो रेगुलर पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, और एक हो गया यहाँ पे फिक्स टर्म पोस्ट के लिए। दो पोस्ट के लिए यहाँ पे आपको फॉर्म को अप्लाई हो रहा है। यहाँ पे पहला है यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा हो गया रेगुलर, और दूसरा है फिक्स टर्म पोस्ट के लिए यहाँ पे अप्लाई किया जा रहा है। आपको तीन दो प्रोसेस आपको यहाँ पे गुजरना पड़ेगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट आपका होगा, उसका फिर आपको इंटरव्यू पास करना पड़ेगा। उसके बाद आप किसी भी मतलब कि Army School में जो वैकेंसी निकाली जाएगी तो उसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं, तो आप वहाँ पे आपका जॉब हो जाएगा। चलिए उसके फिर यहाँ पे बात करते हैं एज लिमिट के बारे में बात करते हैं हम लोग। तो एज लिमिट की चलिए नीचे चलते हैं। यहाँ पे आप बात करते हैं कि फॉर्म को फिलअप करते समय आपको सीटेट की जो कोई जरूरत नहीं है, आपको ज्वाइनिंग के समय आपको वहाँ पे सीटेट का सर्टिफिकेट जरूरत है। अब आपको एक अप्रैल से आपका यहाँ पे आपका एज आपका देखा जाएगा, एज या फिर एक्सपीरियंस कैटेगरी या सारी सारी जानकारी आपको एक अप्रैल से आपको देखा जाएगा, एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से। देखिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से शेयर करें। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई कर दूंगा।